हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? अगर आपकी पीठ पीछे कोई आपकी निंदा करे और आपको पता लगे तो उसमें खुश हो जाना चाहिए। क्यों खुश हो जाना चाहिए? तो कहते हैं संत महापुरुष कि निंदक नियरे राखिए आंगन कुटी छवाए, बिन पानी साबुन बिना निर्मल करे सुहाए। निंदक की एक सबसे बढ़िया गुण ये है कि बिना साबुन बिना पानी हमारे जितने पाप है ना, निंदक अपने जीभ से हमारे सारे पापों को धो देता है। जब पीठ पीछे हमारी कोई बुराई करता है तो समझो क्या हो रहा है, यहाँ आपके हृदय की धुलाई चल रही है, सफाई चल रही है आपके पापों की। मैंने कुछ लोग लगा रखे हैं मेरे पीठ पीछे बातें करने के लिए और पगार कुछ भी नहीं दी, लेकिन काम बड़ी ईमानदारी से कर रहे हैं। कोई पगार नहीं, लेकिन काम बड़ी ईमानदारी से करते हैं। बुराई भी एकदम ईमानदारी से करते हैं। निंदक मित्र हमारा सबसे बड़ा, अगर हमारा कोई मित्र है हम उसको दुश्मन समझते हैं, लेकिन वो वास्तविकता में हमारा दुश्मन नहीं है, वो हमारा सबसे अच्छा मित्र है, क्योंकि सबसे भलाई का काम तो वही करता है। बैठे बैठे हमारे सारे पापों को धो देता है। एक संत कहते हैं कि अपने निंदक को तो जाकर आपको अवार्ड देना चाहिए कि लीजिए, आप मेरे जीवन के लिए इतना बढ़िया कार्य कर रहे हैं, मैं आपका बड़ा आभारी हूँ। घर बैठे बिठाए मेरे सब पापों को आप अपने ऊपर, अपने माथे पर ले रहे हैं। कोई निंदा करे अलग बात है, लेकिन अपने आप को इस कीचड़ से दूर रखना है, क्योंकि जो कार्य हम दूसरों के लिए कर रहे हैं वही कर्म फिर एक ना एक दिन घूमकर फिर हमारे ऊपर भी आने वाला है। क्योंकि कोई देखे ना देखे पर वो तो देख रहा है। उसका कैमरा जो है ना, वो हम सब पर 24 घंटे लगा हुआ है और बिना बैटरी लो, बैटरी भी लो नहीं होती उसकी कैमरे की, 24 घंटे काम करता है और विदाउट चार्जिंग। और एक एक चीज़ जीवन की जो घटना घट रही है ठाकुर जी रिकॉर्ड कर रहे हैं। आज कुछ नहीं बोलेंगे, आज जो कुछ भी तुमको करना है कर लो, लेकिन एक दिन, जिस दिन परिणाम देना होगा, जिस दिन भगवान की लाठी चलेगी, उस दिन फिर बोलने के लिए कोई मौका नहीं मिलेगा।